हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे से होंगे। Welcome to the channel JK education circle. आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो हमारे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के सिलेबस में दिया गया है। वो कौन सा टॉपिक है? वो है culture and heritage of Jammu and Kashmir UT। उसमें जो पहला पार्ट पढ़ेंगे हम festivals पढ़ेंगे, कौन कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं J&KUT में, और यहाँ पे हम इनको डिवीज़न के हिसाब से पढ़ेंगे। कश्मीर डिवीज़न में कौन कौन से festivals मनाए जाते हैं और उसके बाद जम्मू डिवीज़न्स में कौन कौन से festivals मनाए जाते हैं। पहले बात करेंगे the festivals in Kashmir division. ठीक है, पहला जो फेस्टिवल है जो कश्मीर डिवीज़न में मनाया जाता है वो है खीर भवानी मेला। खीर भवानी मेला कश्मीर डिवीज़न में मनाया जाता है। पहले बात करेंगे कहाँ पे मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है। ये मनाया जाता है गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है तुलमुल्ला। ठीक है, तुलमुल्ला एक जगह है गांदरबल में, वहाँ पे खीर भवानी टेम्पल है और वहीं पे मनाया जाता है खीर भवानी मेला। और यहाँ पे और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट इम्पॉर्टेंट पॉइंट नोट करना कि जो ये खीर भवानी टेम्पल है वो डेडिकेटेड किसको है। Kheer Bhawani temple is dedicated to Raganya Devi या महारगन्या भगवती। इसके दो नाम हैं, बहुत सारे नाम हैं। इम्पॉर्टेंट जो यहाँ पे है वो रगन्या देवी या इसको महारगन्या भगवती भी बोला जाता है। इसी को ये डेडिकेटेड है ये temple Kheer Bhawani temple, and यहीं पे ये खीर भवानी मेला जो है मनाया जाता है। कहाँ पे है? गांदरबल में है। किस जगह पे? तुलमुला। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है यहाँ पे कब मनाया जाता है? जब ज्येष्ठ अष्टमी मनाई जाती है। एनुअल फेस्टिवल जो ज्येष्ठ अष्टमी होता है उसी टाइम पे खीर भवानी मेला भी लगता है कश्मीर में। ठीक है, तो और ये मेला जो है इम्पॉर्टेंट क्यों है? ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है जो भी ब्रदरहुड है पंडित जो हिंदूज़ और मुस्लिम्स में वो बरकरार रहे। ठीक है, जो भी ये ब्रदरहुड ट्रेडिशन पुराने ज़माने से आता चला आ रहा है वो कंटिन्यू भाईचारा रहे हिंदूज़ और मुस्लिम्स के बीच में। और यहाँ पे जो मुस्लिम लोग हैं वो टेंपल के बाहर जो है वहाँ पे अपने दुकान खड़े करते हैं जहाँ पे वो earthenware lamps, marigold flowers and puja paraphernalia temple के बाहर ये बेच देते हैं हिंदू भाई लोगों को, ठीक है। तो ये था पहला खीर भवानी मेला। इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक है जो ये खीर भवानी टेंपल किसको डेडिकेटेड है, एक पॉइंट ये हुआ। दूसरा पॉइंट ये है कि कहाँ पे मनाया जाता है, गांदरबल तुलमुल्ला। दूसरा पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है। तीसरा इंपॉर्टेंट ये है कब मनाया जाता है, जब ज्येष्ठ अष्टमी के दौरान मनाया जाता है, ठीक है। ये था इंपॉर्टेंट खीर भवानी मेला के बारे में। आगे चलते हैं, दूसरा जो फेस्टिवल है यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है वो है ईद फेस्टिवल्स, ठीक है। ईद फेस्टिवल्स, ईद फेस्टिवल्स यहाँ पे दो ईद्स मनाए जाते हैं मुस्लिम कम्युनिटी के लिए। एक ईद ईद उल फितर और दूसरी ईद जो है ईद उल अज़हा। ईद उल फितर जो मनाई जाती है रमज़ान के एंड में, जो फास्टिंग रखते हैं एक मंथ के लिए, उसके बाद जब पहला दिन शवाल का आ जाता है इस्लामिक कैलेंडर का, तो ईद उल फितर मनाई जाती है, ठीक है। ईद उल फितर के दौरान जो ईद नमाज अदा की जाती है, प्रेयर्स अदा किए जाते हैं ईदगाह में, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, ईद नमाज अदा की जाती है। यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ डिशेस बनाए जाते हैं मुस्लिम कम्युनिटी के दौरान और हिंदू भाई लोगों को भी दिए जाते हैं उस टाइम पे, ठीक है। और दूसरी जो ईद है वो है ईद उल अज़हा। ईद उल अज़हा मनाई जाती है जब इब्राहिम, प्रॉफिट इब्राहिम ने एग्री किया था सेक्रीफाइस, ठीक है, अपने बेटे को, तो उसी इसीलिए ये ईद उल अज़हा मनाई जाती है और इसको बोला जाता है बकरा ईद भी बोला जाता है, ठीक है। इंडिया में इसको बकरा ईद भी बोला जाता है। चलो आगे चलते हैं। आगे जो है वो है शिवरात्रि फेस्टिवल। शिवरात्रि फेस्टिवल को हैरत भी बोला जाता है। जम्मू एंड कश्मीर में जो ये शिवरात्रि फेस्टिवल मनाया जाता है पूरे जे एंड के में और कश्मीर में भी मनाया जाता है। इस महाशिवरात्रि को बोला जाता है हैरत जे एंड के में, ठीक है। और यहाँ पे जो है कश्मीर में पंडित कम्युनिटी क्या करते हैं शिवरात्रि फेस्टिवल पे? वो ऑफ़र करते हैं वटकनाथ पूजा। क्या ऑफ़र करते हैं? वटकनाथ पूजा। और जो ये ख़ास बात है इस फेस्टिवल की वो क्या है? वो ये है कि वो सेलिब्रेट करते हैं, कश्मीरी पंडित सेलिब्रेट करते हैं wedding of the Lord Shiva और गॉडेस पार्वती की। जब शिवा ने पार्वती के साथ शादी की थी, वो सेलिब्रेट करते हैं कश्मीरी पंडित, ठीक है। और ये मनाया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में, अक्रॉस जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू में भी और कश्मीर में भी मनाया जाता है। और कश्मीर में जो कश्मीरी पंडित्स हैं वो मनाते हैं शिवरात्रि फेस्टिवल, ठीक है। इसको हैरत भी बोला जाता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे चलते हैं, आगे है ट्यूलिप फेस्टिवल। ट्यूलिप फेस्टिवल जो है वो कब मनाया जाता है? अप्रैल में मनाया जाता है, अप्रैल में मनाया जाता है। और श्रीनगर में जो है एशियाज लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन है, जिसका नाम है Indira Gandhi memorial tulip garden. Thirty hectare land cover, पूरा कवर ये करता है। कौन? ट्यूलिप गार्डन, जो Indira Gandhi memorial tulip garden, और वहाँ पे ट्यूलिप फेस्टिवल मनाया जाता है। अब एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो उत्तराखंड में है, वहाँ पे भी ट्यूलिप गार्डन खोला गया। पिथौरागढ़ जो डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड में एक जगह है, वहाँ पे खोला गया है और फिफ्टी हेक्टेयर लैंड कवर वो करता है। और ये बन गया है biggest in the world tulip garden. कहाँ पे? उत्तराखंड में, पिथौरागढ़ में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करते चलना। ये था ट्यूलिप फेस्टिवल जो मनाया जाता है अप्रैल के महीने में। कहाँ पे? श्रीनगर में मनाया जाता है। कहाँ पे? एशियाज लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन जो था अब वो नहीं है, अब जो होगा बिगेस्ट इन वर्ल्ड वो है उत्तराखंड में पिथौरागढ़ ट्यूलिप गार्डन, ठीक है। मना ये कहाँ पे मनाया जाता है? Indira Gandhi memorial tulip garden में, जो श्रीनगर में है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे है नवरोज़ फेस्टिवल, ठीक है, जो कश्मीर में मनाया जाता है नवरोज़ फेस्टिवल। पहले हम देखेंगे ये नवरोज़ कहाँ से आया है। नवरोज़ को बोला जा, ये जो है नवरोज़, ये है पारसीज न्यू ईयर, पारसीज का नया साल। न, इसका नाम जो पड़ा है वो एक किंग पर्शिया का था, ठीक है, fourth Shah of the Pishdadian dynasty of Persia, और जमशीद नवरोज़ के नाम पे इसको नाम पड़ा है, ठीक है। जमशीद का मतलब क्या है? द मैन हू स्टार्टेड, जो है ये कॉम्बिनेशन है जमशीद का, जमशीद नवरोज़। जमशीद वो न, आ, आ, था जिसने स्टार्ट किया था पारसी कैलेंडर, और नवरोज़ जो है वो मतलब है न्यू डे, इसीलिए इसको नाम पड़ा है नवरोज़, ठीक है। जमशीद नवरोज़ के नाम पे, क्योंकि जमशीद ने स्टार्ट किया था पारसी कैलेंडर, और नवरोज़ का मतलब क्या है? नया दिन, न्यू डे, ठीक है। और यहाँ पे जो है कश्मीर में मनाई जाती है नवरोज़ फेस्टिवल मनाया जाता है शिया कम्युनिटी के द्वारा, और नौ जो है नाइन डेज़ तक चलता है ये, ठीक है। फॉर नाइन डेज़ स्टार्ट कब होता है? Twenty first March, twenty first March से स्टार्ट होता है।
ठीक है। उस दिन क्या किया जाता है, जो लोग हैं वो अपने घर को सुबह सवेरे मॉर्निंग में, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च जब आता है तो सुबह सवेरे मॉर्निंग में क्या करते हैं, सफाई करते हैं और नए नए कपड़े पहनते हैं और जो गिफ्ट्स है वो जो अपने क्या बोलते हैं इनको, रिलेटिव्स हैं उनको दे देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो भी लोग चैरिटी डोनेट करने चाहते हैं तो वो इन नौरोज़ के फेस्टिवल पे डोनेट कर लेते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। ये था नवरोज़ फेस्टिवल। आगे जो है वो है स्नो फेस्टिवल। स्नो फेस्टिवल जो है ये ऑर्गेनाइज करता है डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म। जो भी डिपार्टमेंट है, जो डिपार्टमेंट है टूरिज्म जम्मू एंड कश्मीर का डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म, वो इसको ऑर्गेनाइज करता है। और कहाँ पे करता है, एट गुलमर्ग। कब? दिसंबर में स्टार्ट होता है। और जब यहाँ पे जो है विंटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी देखने को मिलती है, जिसमें इम्पॉर्टेंट जो है स्पोर्ट्स यहाँ पे नाम दिए गए हैं, skiing, snow rugby, snow cycling, snow baseball, ice skating and night skiing, ठीक है। तो ये यहाँ पे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ देखने को मिलती है गुलमर्ग में, जो कब? दिसंबर में, जब बर्फबारी यहाँ पे पीक पे होती है, ठीक है। और इसको बोला जाता है स्नो फेस्टिवल, जो ऑर्गेनाइज किया करता है डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म अब जम्मू एंड कश्मीर यूटी, कहाँ पे? गुलमर्ग में, दिसंबर में, ठीक है। ये थे इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल्स जो कश्मीर में मनाए जाते हैं, ठीक है। अब आगे जो है वो लेक्चर होगा फेस्टिवल्स जो जम्मू डिवीज़न में मनाए जाते हैं। आई होप आपको ये समझ आया होगा यहाँ पे, ठीक है। मिलते हैं कल दूसरे लेक्चर के साथ, तब तक के लिए बाय।